देश की बेटी ने जब भारत के लिए रियो ओलंपिक में कुश्ती में मेडल जीता था, सिर्फ उस बेटी की मां ही नहीं बल्कि भारत की हर मां खुशियों से यूं ही उछली, क्योंकि तब sakshi malik ने सिर्फ ओलंपिक में कुश्ती का एक पदक ही नहीं जीता था, बल्कि हिंदुस्तान की पहली महिला भारतीय पहलवान होने का झंडा भी उठाया था, जिसने ओलंपिक में देश के लिए पदक जीता। लेकिन आज 7 साल बाद sakshi malik अपने उन्हीं मेडल को समेटने लगती हैं। लेकिन क्यों? जिन्हें देश के लिए जीता, जिनके लिए जीवन समर्पित किया, जिन्हें जीतता देख पूरा देश खुश हुआ, जिन्हें जीतता हुआ देखकर ना जाने कितनी बच्चियों ने भारत की खुद को भविष्य की साक्षी बनाने का सपना पाला होगा। जो मेडल सिर्फ एक धागे में बंधे हुए सोना, कांस और चांदी नहीं, बल्कि एक पहलवान की मेहनत, पसीना, लगन, देश की दुआओं से मिलता है, उन्हें समेटकर sakshi malik चल पड़ी। इस क्यों और कहां का जवाब मिला शाम 6 बजे हरिद्वार में, जहां गंगा के किनारे देश के लिए पदक लाने वाली रेसलर बेटी sakshi malik के आंसू नहीं थम रहे थे। जिस गंगा में हिंदू धर्म में कहा जाता है कि डुबकी लगाने से पुण्य मिलता है, जिस गंगा में कहा जाता है कि डुबकी लगाने से पाप धुल जाते हैं, वहां भारत के लिए ओलंपिक में कांस्य पदक जीतने वाली, कॉमनवेल्थ गेम्स में 2 बार सिल्वर मेडल जीतने वाली पहलवान बेटी अपने मेडल बहाने पहुंचती है। लेकिन क्यों? इस क्यों का जवाब आपको दें उससे पहले याद करिए 2022 का वो दिन, जिस दिन vinesh phogat देश के लिए कॉमनवेल्थ गेम्स में एक नहीं 3-3 गोल्ड मेडल जीत कर देती हैं। एशियाड से लेकर विश्व चैंपियनशिप तक मेडल vinesh phogat जीतती हैं। वही vinesh phogat sakshi malik के साथ आंसुओं में सराबोर होकर हरिद्वार में हर की पैड़ी के किनारे दिखती है, जिन्होंने अपने लिए सिर्फ नहीं बल्कि देश के लिए जीते मेडल के पैकेट को सीने से चिपका रखा है। ये खिलाड़ी अपना मेडल बहाने के लिए गंगा के किनारे पहुंचते हैं, लेकिन क्यों? इस क्यों का जवाब इन 3 पन्नों की चिट्ठी में लिखा है, जिसकी वजह से भारत के पदकवीर पहलवान गंगा के किनारे अपने मेडल का विसर्जन करने पहुंच जाते हैं। इस चिट्ठी में क्या लिखा है, बहुत ध्यान से आप देखिए। पहलवानों ने लिखा है कि अब लगता है कि क्यों जीते थे। क्या इसलिए जीते थे कि तंत्र हमारे साथ ऐसा घटिया व्यवहार करे, हमें घसीटे और फिर हमें ही अपराधी बना दे। अब लग रहा है कि हमारे गले में सजे इन मेडल का कोई मतलब नहीं रह गया, इनको लौटाने की सोचने भर से मौत लग रही है। लेकिन अपने आत्मसम्मान से समझौता करके भी क्या जीना। ये मेडल अब हमें नहीं चाहिए, क्योंकि इन्हें पहनाकर हमें मुखौटा बनाकर सिर्फ अपना प्रचार करता है तेज सफेदी वाला तंत्र, और फिर हमारा शोषण करता है। इन मेडल को हरिद्वार में गंगा में प्रवाहित कर देंगे।
आप जानना चाहते हैं कि फिर आगे क्या हुआ? आगे की कहानी जानने के लिए पहले इस विवाद की पूरी टाइमलाइन जान लीजिए। भारतीय कुश्ती संघ के प्रमुख और बीजेपी सांसद brijbhushan sharan singh के खिलाफ यौन शोषण के आरोप लगाकर पहली बार इसी साल 18 जनवरी 2023 को दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना दिया। 21 जनवरी को खेल मंत्री ने पहलवानों को भरोसा दिया कि मामले की जांच के लिए कमेटी का गठन किया जा रहा है। 23 अप्रैल को कमेटी की जांच पर सवाल उठाते हुए महिला पहलवान दोबारा जंतर मंतर पर धरना देने पहुंचती है। 24 अप्रैल को दिल्ली पुलिस से brijbhushan sharan singh के खिलाफ यौन शोषण की शिकायत पहलवान करते हैं, लेकिन एफआईआर नहीं होती है। 28 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद दिल्ली पुलिस भारतीय कुश्ती संघ के प्रमुख के खिलाफ पॉक्सो एक्ट और दूसरे मामले में एफआईआर दर्ज करती है। 3 मई की रात पहलवानों और दिल्ली पुलिस के बीच विवाद में झड़प होती है। 7 मई और 21 मई को महिला पहलवानों के समर्थन में खाप पंचायतें होती है। 28 मई को नई संसद के उद्घाटन के दिन ही पहलवान बिना इजाजत मिले संसद तक मार्च निकालने को बढ़ते हैं। पुलिस रोकती है, पहलवानों को हिरासत में ले लिया जाता है। रेसलर के खिलाफ कई धाराओं में केस दर्ज कर लिया जाता है। और अब मंगलवार दोपहर की शाम 6 बजे जाकर अपना मेडल हरिद्वार में गंगा में बहा देंगी, क्योंकि इस तंत्र पर भरोसा नहीं जहां पीड़ित परेशान किए जाते हैं। आरोपी के साथ व्यवस्था खड़ी होती है। शाम 6 बजे से 7:30 बजे तक गंगा के किनारे पहलवान अपने मेडल के लिए खड़े रहते हैं। साक्षी विनेश समेत कई पहलवान रोते रहते हैं। शाम 7:30 बजे नरेश टिकैत पहलवानों के पास पहुंचते हैं, कहते हैं कि 5 दिन हमें दो, और पहलवानों को मेडल गंगा में बहाने से रोक देते हैं। अब 5 दिन बाद क्या होगा? इंसाफ की जिस लड़ाई में व्यवस्था पर भरोसा भारतीय पहलवानों का टूटा हुआ है, वो मजबूत हो पाएगा या फिर सिर्फ सियासत होती रहेगी? जहां कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे तक सवाल उठाते हुए पूछते हैं कि बेटी बचाओ की जगह अपराधी बचाओ की बात क्यों हो रही है। ब्यूरो रिपोर्ट, haryana tak.